फाइवर एफिलिएट्स के ऑफर्स को Facebook पर कैसे प्रमोट करेंगे? Facebook पर इसलिए प्रमोट करने वाले हैं, टोटली 100% फ्री प्लेटफॉर्म है, बिलियंस में ट्रैफिक है और इस पर आपको पता है काफ़ी सारे क्लाइंट्स मिल सकते हैं अगर आप इसको ठीक वे से यूज़ करें। क्लाइंट्स आपको देखें, आपको सर्विस प्रोवाइड नहीं करनी, आपको कोई उनको नहीं बताना कि यार मैं मेरी ये सर्विस परचेज़ कर लें, नहीं, वो ऑटोमेटिकली परचेज़ करेगा जब वो आपकी प्रोफाइल देखेगा, जब वो आपके रिव्यूज़ देखेगा, जब वो आपकी परफॉर्मेंस देखेगा, वो ऑटोमेटिकली परचेज़ करेगा। अब आपके जहन में ये ख्याल आएगा कि यार प्रोफाइल तो मेरी है नहीं, मैं तो किसी और की प्रोफाइल प्रमोट कर रहा था, क्योंकि मुझे एफिलिएट लिंक को प्रमोट करना है तो मैं किसी भी प्रोफाइल का एफिलिएट लिंक बना सकता हूँ, मैं किसी भी गिग का एफिलिएट लिंक बना सकता हूँ। अगर आपको नहीं पता कि कैसे जो है आप लोग एफिलिएट का लिंक क्रिएट कर सकते हैं तो ये प्लेलिस्ट ऑलरेडी पब्लिश है जिसमें आप लोग विजिट करके देख सकते हैं कि कैसे जो है हम लोग अपना एफिलिएट लिंक जो है जनरेट कर सकते हैं फाइवर का। ये दूसरी वीडियो है। तो हमें किसी भी प्रोफाइल को प्रमोट करना है, किसी भी गिग को प्रमोट करना है। अब प्रॉब्लम वहाँ पर आती है जब आप नया नया स्टार्टअप करते हैं या आप फ्रीलांसिंग की सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं होता, आप उनको पूरा सवाल का जवाब नहीं दे पाते या आप लोग सर्विस को पूरा सेटिस्फेक्शन से उनको नहीं देते। तो हम क्या करते हैं, फाइवर ने बेहतर बना लिया है हमारे लिए कि अगर हम कोई स्किल भी नहीं जानते या कोई हम सर्विस भी नहीं प्रोवाइड कर रहे तो कैसे जो है हम जो दूसरे लोग प्रोवाइड कर रहे हैं उनको कैसे प्रमोट करके हम अपना कमीशन जनरेट कर सकते हैं, ये वो था। अच्छा, तो अब Facebook पर क्या, क्यों, कैसे, ये सारे आपके सवाल कवर होने वाले हैं। और जो हम पहले प्रमोशन करते थे वो टोटली डिफरेंट होती थी। हम पहले डिफरेंट वे से प्रमोशन करते थे एफिलिएट्स के ऑफर्स की, जैसा कि हम वीडियोस वगैरह के थ्रू, इस चीज़ों के थ्रू। तो ये तरह आप लोग समझेंगे इस Facebook की स्ट्रेटजी जो है इसको मैं इम्प्लीमेंट कर चुका हूँ, जो कि काफ़ी बेनिफिट दे सकती है। सबसे पहले आप लोगों ने एक सर्विस को पिक कर लेना है। एक सर्विस में प्रोफाइल्स तो बेशक आप चेंज करते रहें, वो आप पे डिपेंड करता है, किसी भी प्रोफाइल को उठा लें किसी भी, लेकिन कैटेगरी में एक ही में रहना है। अब कैटेगरी आपको समझ नहीं आएगा, जैसा कि आपके सामने ये आपको कैटेगरीज शो हो रही हैं, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ, graphic design, programming, digital marketing, ये वो। तो अब इनमें जो सब कैटेगरीज हैं एक ही को पिक कर लें। लेट सपोज मैं ग्राफिक एंड डिज़ाइन में हूँ, मुझे सिर्फ लोगो डिज़ाइन को ही प्रमोट करना है, तो मेरा मोटिव और मेरा कंसर्न सिर्फ और सिर्फ लोगो डिज़ाइन पर रहना चाहिए, दैट्स इट. लोगो डिज़ाइनिंग में आप ये नहीं कि आप उसको कंटेंट राइटिंग की भी साथ साथ प्रमोशन स्टार्ट कर दें, नहीं, जो भी बनाएंगे, जो ग्रुप्स, जो जो चीज़ें आप ज्वाइन करेंगे वो आपकी स्पेसिफिक चीज़ों पर होंगी, ताकि आपको क्लियर हो कि यार मेरी ये सर्विस काम भी कर रही है या नहीं, मुझे एफिलिएट कमीशन सही तरीके से मिल भी रहा है या नहीं।
तो मेरी रिकमेंडेशन ये है, जिस फील्ड में आपकी गाइडेंस है आप उसी को ही प्रमोट कर रहे हैं, वो इसलिए ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसे हैक्स भी देने वाला हूँ जिनसे आप डायरेक्टली क्लाइंट से कम्युनिकेट करके वहाँ से भी आप लोग ऑर्डर्स ले सकते, सॉरी वहाँ से भी आप लोग एफिलिएट लिंक से ऑर्डर्स दिलवा के कमीशन जनरेट कर सकते हैं। तो अब मैं जो कहूँगा आप इस चीज़ को समझ लें कि मेरा जिस चीज़ में एक्सपीरियंस है मैं वो प्रमोट करूँ। लेट सपोज मेरा एक्सपीरियंस इस वक्त डिजिटल मार्केटिंग में है, तो मैं क्या करता हूँ, डिजिटल मार्केटिंग में देखता हूँ तो मेरे पास बहुत सारी चीज़ें हैं। मेरे पास एस ई ओ भी आ सकता है, मेरे पास एस ई एम, मेरे पास local, e commerce, video, social media marketing, blah blah blah, तो बहुत सारी फील्ड्स हैं। तो मैं किसी एक को पिक कर लूँगा, फिर उसी ही के रिलेटेड उसी को ही प्रमोट करूँगा और उस पर जितनी भी गिग्स हैं या जितनी भी प्रोफाइल्स हैं, जितनी मैं कर सकता हूँ जितना करूँगा प्रमोट करूँगा। अच्छा, अब एक लाइव एग्जांपल लेते हैं। आप लोग क्या करते हैं, सबसे पहले आप लोग, मैंने एक निश चूज़ कर ली कि मैंने जो है कंटेंट राइटिंग में मुझे पता है कैसे करते हैं, मुझे पता है इसमें कौन-कौन से क्लाइंट सवाल कर सकता है, इसमें कौन-कौन से, मुझे इस चीज़ों का टोटली जो है एक्सपीरियंस है। तो मैं क्या करूँगा, मैंने एक प्रोफाइल चूज़ कर ली। अब मेरी मर्ज़ी कि मैं डायरेक्टली इस प्रोफाइल को प्रमोट करूँ, इसी प्रोफाइल का डीप लिंक क्रिएट करूँ। डीप लिंक कैसे क्रिएट करना है आपको ऑलरेडी वीडियो पब्लिश कर दिया, वो देख लेगा। अब मेरी मर्ज़ी है इस प्रोफाइल के अलावा मैं इन इनकी जो गिग्स दी हुई हैं, ये जो गिग्स आपको शो हो रही हैं, इनको प्रमोट करूँ। तो मेरी रिकमेंडेशन ये होती है कि डायरेक्टली आप लोग सेल्स बेस पर हमने भेजना होता है अपने क्लाइंट को, तो सिर्फ डायरेक्टली आप लोगों ने गिग प्रमोट करनी है, दैट्स इट. इसका डीप लिंक मैंने क्रिएट कर देना है। डीप लिंक क्रिएट करने के बाद मैं आ जाऊंगा अपने जो है Facebook पर, और मैंने जितने भी मुझे जो है Facebook पर यहाँ पर जाऊंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा कंटेंट राइटिंग। मान लिया आपको नहीं आती, नो प्रॉब्लम, आपने नहीं करनी पोस्ट। अच्छा, अब ये सेक्शन समझ लें। पोस्ट में आपको मैं कहता हूँ दुनिया जहान के क्लाइंट्स मिल सकते हैं। कैसे? आपके पास लाइव ऑप्शन है कि आप लोगों ने लोकेशन लगा देनी है कि यार वो बंदा कौन सा हो, किस कंट्री का हो, किस शहर का हो, जो कि इस कंटेंट राइटिंग पर पोस्ट कर रहा हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आकर मैंने यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स, सॉरी इसको जो है हमने सिटी देना है लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया। तो मैंने Facebook को ये कहा कि जितनी भी पोस्ट दी गई हैं कंटेंट राइटिंग के थ्रू, वो वहाँ से मुझे वो पोस्ट शो करे जो कि लॉस एंजलिस से दी गई हों। अब यूएसए के कितने स्टेट हैं, वन बाय वन आप हर स्टेट की भी सर्च कर सकते हैं। पचास तो इसके स्टेट हैं, सोचें जिसके पचास स्टेट होंगे आगे शहर कितने होंगे। तो ये सिर्फ सिटी वाइज आपको शो करता है, ये सिर्फ अभी एक स्टेट का पहला सिटी है, समझ लें। आगे इसके हज़ारों, मतलब कि पता नहीं कितने कितने इसके सिटी, हज़ारों नहीं कह सकते, सैकड़ों में तो हैं एटलीस्ट। तो हर शहर का सिटी है, तो वहाँ से आप लोग उसकी पोस्ट फैच कर सकते हैं।
बैड लक के ये है कि यहाँ पर डायरेक्ट कंट्री का नहीं, अगर कंट्री का होता काफ़ी बेटर था। उसके बाद आप लोग रिसेंट पोस्ट भी कर सकते हैं ताकि यहाँ से आपको कितनी भी रिसेंट लेटेस्ट पोस्ट हुई है कंटेंट राइटिंग के थ्रू, तो आपको ये क्लियर जितनी भी शो कर रहा है वो करवा देगा। अब इनमें इस इस सेक्शन का क्या फ़ायदा, इसका सेक्शन का ये फ़ायदा है, जैसे नॉर्मली अगर आप खुद सोचें, अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत तो आप क्या करेंगे, आप ज़ाहिर बात है Facebook पर पोस्ट करेंगे। जैसे लेट सपोज मुझे इस वक्त कंटेंट राइटिंग की ज़रूरत है, मैं क्या करूँगा, hi is there any writer for me, can you write this content, can you write this, ये वो ये वो, इस तरह की कोई भी पोस्ट कर सकता है। तो इस सेक्शन का आप लोग इस्तेमाल करेंगे। दूसरा सेक्शन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो है इस वक्त आपका ग्रुप्स का सेक्शन। ग्रुप्स में ये सीन है, जितने भी कंटेंट राइटिंग के ग्रुप्स होंगे आपको वन बाय वन सबको ज्वाइन करना पड़ेगा। उन ग्रुप्स का ये फ़ायदा है क्योंकि इन ग्रुप्स में काफ़ी सारे फ्रीलांसर जो है पोस्ट करने आते हैं। नो मैटर ग्रुप किसी भी कंट्री का है, कोई भी टाइटल मेंशन है, जस्ट आपकी निश का एग्जैक्ट टाइटल मेंशन हो और आपको पता हो कि यार ये ग्रुप सिर्फ और सिर्फ इसी ही पर्पज़ के लिए है ताकि आप लोगों को वहाँ पर क्लाइंट्स मिल सकें। अब जैसा कि मैंने कंटेंट राइटिंग का जो है ग्रुप ओपन किया है और यहाँ पर मुझे एक पहली पिच नज़र आई है जिसमें लिखा है नीड असाइनमेंट राइटर है वो बल्क ऑर्डर्स कमिंग। अब आपको क्या लगता है, क्या इससे मैं खुद ऑफ़र करूँगा ये मेरा ऑर्डर लेगा, या क्या इसे मैं डायरेक्टली इस प्रोफाइल पर भेज पाऊँगा ताकि ये इसको ऑर्डर कर दे और मुझे कमीशन मिले? तो इसके ज़्यादा चांसेस हैं। वो क्यों? क्योंकि जब वो उसकी प्रोफाइल विजिट करेगा, देखेगा टॉप रेटेड है, देखेगा कॉपी राइटर है, एडिटर है, यूनाइटेड स्टेट्स से है, फीमेल है, काफ़ी स्टनिंग सा डिस्क्रिप्शन है, प्रोफाइल है, डीपी अच्छी बनी हुई है और गिग अच्छी बनी हुई है, तो वो इधर ज़्यादा कन्विंस होगा बनिस्बत उसको मैं खुद ऑफर करूँ। वो अलग बात है कि आप लोग कम्युनिकेट उसके उसके साथ कैसे करते हैं। कोई भी स्किल सीखनी हो, सबसे पहले मैं हमेशा यही कहूँगा कि communication is the key to success. Communication आप जितना भी एक्सपीरियंस हो जाए ना, अगर आपको कम्युनिकेशन नहीं आती तो उस एक्सपीरियंस का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं अगर किसी चीज़ में एक्सपर्ट हूँ तो मुझे उसको बेचना है, अगर मुझे बेचने के लिए कम्युनिकेशन की ज़रूरत है, अगर मुझे फिर बेचना ही ना आया तो फिर मैं किस चीज़ का एक्सपर्ट हूँ। तो कम्युनिकेशन आपको करनी आनी चाहिए, कैसे कन्विंस करना है। नीचे जाएंगे, आपको रेगुलर बेस पर मैं कहता हूँ इतने कोई पोस्ट मिलेंगे, इतनी कोई आपको कंटेंट वगैरह मिल सकता है और वहाँ से आप लोग जनरेट कर सकते हैं। अच्छा, दूसरा, आप लोग Facebook ग्रुप्स के अलावा जो है और भी जितने भी आपको ग्रुप्स नज़र आ रहे हैं उनको ज्वाइन करके वहाँ पर आपको पोस्ट मिल सकती है, तो उन पोस्ट के थ्रू जो है आप वहाँ से उनको पेज कर सकते हैं, जो भी क्लाइंट से जो भी आता है। अच्छा, दूसरा तरीका ये है जो कि बेस्ट है, जिसको मैं भी यूज़ कर चुका हूँ और मैं भी आपको वही रिकमेंड करूँगा, वो ये है कि आप लोगों ने जिस भी सर्विस को प्रोवाइड करेंगे उस सर्विस के रिलेटेड आपने एक फ्रेश पेज क्रिएट कर देना है। फ्रेश पेज से ये फ़ायदा होगा कि जब आप एक तो जब आप किसी को पिच कर रहे होंगे तो आपकी ये प्रोफाइल शो होगी, आपका नेम शो होगा, तो यहाँ पर नेम और पेज डिफरेंट होगा, तो यहाँ पर डिफरेंट होगा, तो वो मुश्किल लगेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ एक पेज क्रिएट कर देना है, ये समझ लें एक ट्रिक भी है। इस पेज क्रिएट कर देना है एजेंसी के नेम के रिलेटेड या कंटेंट राइटिंग किसी भी नेम चीज़ के रिलेटेड जो है आप एक पेज क्रिएट कर दें, ठीक है। उस पेज में इस तरीके का जो है आप लोग अपना बायो वगैरह दे दें, ये वो ये सब मेंशन कर दें, ताकि जब कोई भी जब आपके इस पेज के थ्रू जब भी किसी को आप पिच करेंगे, यहाँ से वो ओपन करेगा तो उसको रिलेटेड रिलेटिव मतलब के लगेगा, वो ये कहेगा कि यार इसके जो है सेम सेम इन्फॉर्मेशन है तो ज़्यादा बेटर है। तो आप लोगों ने पेज क्रिएट करके और इसी पेज क्रिएट को करने के मैं आपके सामने कर देता हूँ। मैं इस वक्त पेज का नेम आपके सामने कुछ ऐसा लिख रहा हूँ जो कि कंटेंट राइटिंग ये वो, मगर मैं आपको रिकमेंड करूँगा ऐसा हरगिज़ नहीं करना आप लोगों ने। आप लोगों ने वो नेम हरगिज़ मेंशन नहीं करना जिसकी सर्विस प्रोवाइड आप कर रहे हैं। आप लोगों ने एक जेन्युइन नेम लिखना है, सो कॉल्ड आप उसे ब्रांड नेम कह सकते हैं, कुछ भी आप कह सकते हैं। चैट जीपीटी से हेल्प ले लें, अप टू यू. आप लोग चैट जीपीटी से हेल्प ले सकते हैं कि यार मुझे अपना एक पेज क्रिएट करना है और मेरा पेज इस सर्विस के रिलेटेड है, तो वो आपको एक अच्छे से नेम आइडियाज़ दे देगा, ठीक है। यहाँ से हम कैटेगरी सेलेक्ट कर देंगे और क्रिएट पेज कर देंगे, ठीक है। अब इस पेज क्रिएट करने, ये इस ये होगा कि आपको इसमें खिचड़ी नहीं आएगी। जैसे कि मेरी प्रोफाइल में इस वक्त ऐसे कंटेंट राइटिंग के अलावा और भी बहुत सारे ग्रुप्स हैं जिनको मैं ज्वाइन कर चुका हूँ। एंटरटेनमेंट कह सकते हैं आप, उसमें जो है एस के कह सकते हैं, बैकलिंक्स, तो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं। लेकिन इस स्पेसिफिक पेज पर सिर्फ और सिर्फ मेरे पास वही स्पेसिफिक चीज़ें ही रहेंगी जिसकी मैं सर्विस प्रमोट कर रहा हूँ। एंड आप अपनी प्रोफाइल से जितने मर्जी पेज क्रिएट करना चाहें, Facebook आपको अलाउ करता है, तो आप कर सकते हैं। अच्छा, तो अब मैंने ये पेज क्रिएट कर दिया। अब इस पेज पर मैं प्रोफाइल वगैरह जो भी मैंने अच्छी सी सर्विस वगैरह लोगो कर लगाना है या जो कुछ भी करना है वो मैं कर लूँगा, ठीक है। अब उसके बाद मुझे यहाँ से इस प्रोफाइल या इस पेज जो मैंने क्रिएट की है, ये ऑटोमेटिकली उसने मुझे यहाँ पर स्विच कर दिया है। अब मैं यहाँ से जो भी ग्रुप लिखूँगा कंटेंट राइटिंग, मैंने इस पेज के थ्रू जो है उन ग्रुप्स को ज्वाइन करना है, ठीक है। तो जो भी वहाँ पर पोस्ट जो, जो भी वहाँ से होगा वहाँ से हम पिच कर लेंगे। अच्छा, अब एक तो आप डायरेक्टली पिच करेंगे, एक ये है। दूसरा ये है आपने रेगुलर बेस पर अपने इस पेज को ग्रो करना है। अब ग्रो करने के बहुत सारे तरीके हैं। एज फॉर नाउ जो फास्टेस्ट वे है आपके लिए, जो बेस्ट है, वो मेरी नज़र में है इस वक्त रील्स का। आप लोग रील्स उठा लें, आप लोग देखें हमें रील्स कॉपीराइट उठा लें, जो मर्जी कर लें, Facebook पेज सस्पेंड नहीं करने वाला हमारा, क्योंकि हम लोग जो है कोई इसकी मोनेटाइजेशन नहीं ऑन कर रहे, हम लोग इसका जो है कुछ भी, सिर्फ हम क्या कर रहे हैं अपने पेज को ग्रो कर रहे हैं। तो अपने पेज के लिए मुझे जो रील्स चाहिए वो रील्स कौन सी होनी चाहिए, मैं कहाँ से ले सकता हूँ रील्स। आप लोग सिंपल ही सिंपल जो है पेक्सल्स, कैनवा, जितने भी ऐसे free videos and images provide करने वाले जो है प्लेटफॉर्म है, उनसे आप लोग यहाँ पर लिख, यहाँ पर सिर्फ आप लिखें कंटेंट राइटिंग। यहाँ पर जब आप कंटेंट राइटिंग लिखेंगे ना तो आपको मैं कहता हूँ हंड्रेड्स ऑफ वीडियोस के आइडियाज़ मिल जाएंगे या वीडियोस मिल जाएंगे जिनको डायरेक्टली आप अपनी रील्स पर प्रमोट कर सकते हैं, वो लेटेस्ट साउंड लगाकर जो इस वक्त ट्रेंडिंग में चल रहा हो यूएसए के मुताबिक।
इंग्लिश कंटेंट होगा, इंग्लिश कंटेंट ही इंग्लिश कंट्रीज़ में वायरल होगा, इंग्लिश कंटेंट यहाँ इस कंट्री में वायरल नहीं हो सकता। तो आप कोशिश ये करेंगे आप लोगों ने अपने कंटेंट में इंग्लिश लैंग्वेज को यूज़ कर लेना या इंग्लिश म्यूज़िक को यूज़ कर लेना जिसको आप यूज़ करना। देखिए कॉपीराइट का कोई टेंशन नहीं लेनी। As per for now our main motive is to grow our page और ऑल साइज पर आके आप लोग ओरिएंटेशन में जाके आप लोगों ने हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट कर लेना है ताकि ये हमें मोबाइल साइज़ की वीडियोस वगैरह दे दे। सॉरी हॉरिजॉन्टल नहीं वर्टिकल आएगा। ये देखें ये अब तकरीबन इसने 6000 वीडियोस दे दी हैं। ये देखें ये सारी कंटेंट राइटिंग पर नहीं बन सकती। इसको थोड़ा बहुत आप एडिट कर दें, इसमें आप थोड़ा सा म्यूज़िक वगैरह चेंज कर लें तो ये वीडियो आप इजीली यहाँ पर अपनी रील्स पर प्रमोट कर सकते हैं। और मान लीजिए अब आपका पेज अच्छा चल रहा है, आपके पेज पर अच्छे खासे लाइक्स एंड फॉलोअर्स हैं, तो मैं कहता हूँ आपके पास ही इतना बड़ा एसेट आपकी सोच है, आप आए रोज़ मुख्तलिफ गिग्स को यहाँ पर लिंक पर प्रमोट कर सकते हैं। Hey I have recently purchase this service from this guy about the content writing and and I I love it, the amazing, so she writes it very well. इस किस्म की जब आप पोस्ट जनरेट करेंगे तो ज़ाहिर बात है लोग रिक्वायर्ड करेंगे कि यार अच्छा इसने भी सर्विस परचेज़ की है, वो भी इस बंदे से, इस बंदे से सर्विस परचेज़ की है और इसको इतना सेटिस्फाइड किया गया है और ये पेज ऑलरेडी एक अच्छा बना हुआ है, हेल्पफुल वगैरह कंटेंट, तो क्यों ना हम भी इसकी जो है जो इसने सर्विस परचेज़ किया है वो हम भी परचेज़ करें। उम्मीद है गेम समझ आ गई होगी आपको। इस पेज को जितना हो सकेगा वायरल करवाने की कोशिश करें, इस पर जितना जल्दी हो सके रील्स क्रिएट करें, फ़ोटो एंड पोस्ट करें। थोड़ा सी अगर आपके पास बजट है, मैं कहता हूँ हज़ार पंद्रह सौ भी है ना, वो भी Facebook बूस्ट को लगा दें, प्रमोशन पे क्लिक कर दें, प्रमोशन पे क्लिक करके इस पर चंद एक लाइक्स एंड फॉलोअर्स लें, फिर देखिएगा आप लोग कैसे अर्न करेंगे। मज़ीद ग्रो करने की एक छोटी सी आप लोगों को टिप दूंगा, वो ये है, जब भी आपको एक अच्छा सा ऑर्डर ये यहाँ से एफिलिएट अर्निंग स्टार्ट हो जाए, आपका फर्स्ट विड्रॉवल 100 का हो जाए, सिर्फ पूरा 100 को आपने खाना नहीं है, डायरेक्टली इस पर मोड पे क्लिक करके 100 डिपॉजिट करके इसको मज़ीद ग्रो करना है। जितना ग्रो करेंगे, जितने अच्छे लाइक्स एंड फॉलोअर्स लाएंगे, आपका फ़ायदा होगा। वो फ़ायदा इस लिहाज से क्योंकि फिर आप लोग रेगुलर बेस पर पोस्ट करेंगे, रेगुलर बेस पर कंटेंट वगैरह को जो है आप अपलोड करते रहेंगे, मल्टीपल लोगों की पोस्टें जो है गिग्स को पोस्ट करते रहेंगे, तो आपका ज़्यादा फ़ायदा होता रहेगा। ये था फ्री वे <clears throat> कि आप लोगों को कोई क्लाइंट को कन्विंस नहीं करना पड़ता, कुछ भी नहीं करना पड़ता, आप लोग डायरेक्टली Facebook अपने एसेट से फ़ायदा उठाएंगे। ये आपकी प्रॉपर्टी है, आप इस प्रॉपर्टी पर कुछ भी अपलोड कर दें, कुछ भी आप लोग ऐड कर दें, ट्रस्टेड हो जो भी हो वो कर लेगा। जो इससे पहले वाला बताया है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, उसके लिए रिक्वायर्ड होती है कम्युनिकेशन आपकी। आप उसके कैसे कन्विंस करके आप लोग वहाँ से उसको सेल्स जनरेट करवा सकते हैं, आप उसको कैसे जो है कन्विंस करेंगे ये डिपेंड करता है, क्योंकि मेन उसका जो उस कम्युनिकेशन का मेन इंपॉर्टेंट जो मोटिव होगा वो ये होगा किसी तरीके से ये इस गिग पे क्लिक कर दे। जब क्लिक करेगा, जब प्रोफाइल व्यू करेगा तो ऑटोमेटिकली वो सर्विस परचेज कर लेगा। आगे वो इसके साथ सरदर्दी करेगा, आपके साथ कोई नहीं करेगा। आपका मेन जो है पर्पस था कि इस लिंक को उस बंदे तक पहुंचाना जिसको इस सर्विस, इस किस्म की सर्विस ज़रूरत है। आगे वो इसे डिस्कस करेगा कि आप किस टाइप का कंटेंट करती हैं, ये वो, ये ऑटोमेटिकली खुद रिस्पॉन्ड कर देंगी, ये इन पर डिपेंड करता है। तो मैं मैं सजेस्ट करता हूँ ये ये ज़रूरी है। अच्छा, तो मल्टीपल वर्क करेंगे। अब मज़ीद आने वाली वीडियोस में मैं आगे आपको इंस्टाग्राम और इस जैसी और जितने भी प्लेटफॉर्म हैं उनकी स्ट्रेटजी बताऊंगा। उम्मीद है ये स्ट्रेटजीज आपको पसंद आती रहेंगी। अगर आप नेक्स्ट स्ट्रेटजी चाहते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट प्लेटफॉर्म के लिए तो इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें एंड नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दें I want, क्या कोई भी कमेंट भाई, I want for next platform, I want strategy, I want strategy, आप इस कमेंट को जो है मेन कर दें और टाइप करें, मैं फिर नेक्स्ट वीडियो आपके लिए अपलोड कर सकता हूँ।